Hey guys, welcome back to our channel Dynamic Techno. दोस्तों अपना जो मेल आईडी को किसी भी ब्राउजर किसी भी डिवाइस पर आप यहाँ पे लॉगिन करने के लिए जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पे जो जीमेल आईडी का पासवर्ड होता है यहाँ पे आप भूल चुके होते हैं, आपको याद नहीं रहता है। इस मामले में दोस्तों दो टाइप का केसेस होता है। जब कभी भी आपका मोबाइल यहाँ पे खो जाता है या फिर चोरी हो जाता है तो यहाँ पे आपको जीमेल आईडी का पासवर्ड आपको यहाँ पे याद रहता है, बट यहाँ पे आप लॉगिन नहीं कर पाते हैं क्योंकि दोस्तों आपको यहाँ पे जो मेल आईडी होता है, यहाँ पे रिकवरी मेल आईडी होता है या फिर जो रिकवरी मोबाइल नंबर होता है यहाँ पे आप ऐड नहीं किए होते हैं अपना जीमेल आईडी से, तभी दोस्तों आप टू स्टेप वेरिफिकेशन यहाँ पे ऑन किए होते हैं। तो यहाँ पे इसके लिए दोस्तों आप यहाँ पे वेरीफाई नहीं करने की वजह से आप लॉगिन कर नहीं पाते हैं उस टाइम पर। या फिर दोस्तों दो नंबर केसेस में ऐसा हो सकता है कि आपका जो मेल आईडी का पासवर्ड यहाँ पे भूल चुके होते हैं, तभी दोस्तों आप यहाँ पे और एक एरर यहाँ पे देखने के लिए मिलता है, Google could not verify this account, ऐसा कुछ एक एरर देखने के लिए मिल जाता है। तभी आप यहाँ पे किसी भी डिवाइस पर अपना मेल आईडी को आप लॉगिन नहीं कर पाते हैं, तभी आपको मेनी प्रॉब्लम तो फेस करने के लिए पड़ जाता है। आज की इस वीडियो पर हम जानेंगे जेन्युइन मेथड बताऊंगा दोस्तों, जो कि आप यहाँ पे विदाउट मोबाइल नंबर ऐड किए हुए या फिर जो रिकवरी मेल भी आप यहाँ पे ऐड नहीं किए हैं, तभी आपको कैसे अपना मेल आईडी को रिकवर करना है पूरी डिटेल पर मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं कोई भी बकचोदी नहीं किया हूँ, पहले मैं आपको बता देता हूँ ये पूरी तरह से जेन्युइन वीडियो है। मैं जो भी मेथड आपको बताना चाहिए, जो भी करना चाहिए उस टाइम पर मैं आपको बताया हूँ। ऑलराइट, आपको वीडियो से वीडियो को ठीक से देखो और अपना मोबाइल पर अप्लाई करो, हंड्रेड परसेंट गारंटी आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे क्रोम को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार पर टाइप करना है गूगल account recovery. लिखने के बाद आपको एंटर प्रेस करने के बाद पहले ही आपको लिंक मिल जाएगा how to recover your Google account और जीमेल, इसमें क्लिक करना है दोस्तों। इसमें क्लिक करने के बाद आपको एक लिंक यहाँ पे मिल जाएगा, इसमें आपको क्लिक करना है। देखने के लिए मिलेगा, इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे account recovery पर चला आएगा। इसमें क्लिक करने के बाद आपको जो भी मेल आईडी को आप रिकवर करना चाहते हैं यहाँ पे आपको डाल देना है। Then next पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जो भी पासवर्ड आपको यहाँ पे एक्स वाई जेड जो भी आपको यहाँ पे डाल देना है, जैसे कि यहाँ पे डाल दिया हूँ मैं, देखने के लिए मिलेगा। Then आपको यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक अपने मोबाइल पर प्रॉम्प्ट आएगा, देखने के लिए एक रिक्वेस्ट आएगा अपने मोबाइल पर देखने के लिए मिलेगा। आपको यहाँ पे येस एंड नो का एक ऑप्शन मिलता है, तो आप यहाँ पे आता है तो सही बात है, तो आपको यहाँ पे आता है तो येस कर लेना है एक बार। येस करने के बाद जो आपका मेल आईडी होता है, जो आपका अकाउंट होता है, वो यहाँ पे आपके मोबाइल पर देखने के लिए मिलेगा। अभी यहाँ पे हो चुका है रीडायरेक्ट। Then यहाँ पे आप जो भी पासवर्ड को यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, न्यू पासवर्ड यहाँ पे सेट कर सकते हैं अपना जीमेल आईडी का। तो चलिए यहाँ पे स्किप कर लेता हूँ, आप चाहो तो कर सकते हैं। तो स्किप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए जो मेरा अकाउंट है यहाँ पे खुल चुका है। अगर दोस्तों आपके मोबाइल पर ये जो प्रॉम्प्ट होता है आपको यहाँ पे शो नहीं होता है तो आपको चलिए बैक चले आता हूँ। यहाँ पर बैक चले आने के बाद जो भी मेल आईडी को आप रिकवर करना चाहते हैं आपको यहाँ पे चलिए डाल देता हूँ। चलिए मैं यहाँ पे dynamic techno वाई टी को डाल देता हूँ।
यहाँ पे डालने के बाद दोस्तों फिर से यहाँ पे नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से जो भी आपको पासवर्ड डाल देना है, जो भी डाल देना है दोस्तों, दो तीन बार ऐसे आपको ट्राई करने के बाद आपका भी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो देखने के लिए मेरा जो भी आपको यहाँ पे डालने के बाद एक ऑप्शन मिलता है, गूगल यहाँ पे कन्फर्म करना चाहता है कि जो आप मोबाइल यूज कर, करते हैं वो आपका है कि नहीं। तो यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है, जैसे कि यहाँ पे छः घंटे के बाद मुझे मेरे मेल पर, मेरा मेल आईडी पर यहाँ पे एक मुझे मेल मिलेगा, देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे चलिए जो रीसेट मेल होगा, जो कि यहाँ पे मैं रिक्वेस्ट भेज चुका हूँ गूगल टीम को, तो यहाँ पे मुझे एक मेल आया हुआ है, देखने के लिए मिलेगा इसमें, जो कि मैं रिक्वेस्ट भेजा हूँ जो पासवर्ड रीसेट के लिए गूगल टीम को, यहाँ पे आ चुका है। तो थोड़ा सा यहाँ पे छः घंटे के बाद यहाँ पे चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि जो मुझे मेल आया है या फिर नहीं। तो देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, यहाँ पे चलिए चेक कर लेते हैं जो मेरा मेल यहाँ पे आया हुआ है नहीं। तो यहाँ पे चलिए मैं अभी पच्चीस तारीख है आज, तो इसमें जीमेल अकाउंट को ओपन करने के बाद पहले यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा एक लिंक, एक मेल मुझे मिला है गूगल की तरफ से। यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा दोस्तों जो पासवर्ड को यहाँ पे मैं रीसेट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे गेट स्टार्टेड पर मुझे क्लिक करना होगा। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों जो मेरा पासवर्ड है यहाँ पे मैं न्यू तरीके से यहाँ पे सेट कर सकता हूँ। न्यू पासवर्ड यहाँ पे मेरा जीमेल आईडी का सेट कर सकता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि आप आपको याद करना है कि जो मेल आईडी आपको यहाँ पे रिक्वेस्ट जो आएगा दोस्तों, आपको किसी और डिवाइस में आप कभी कभार अपना जो अकाउंट होता है आप लॉगिन किए होते हैं, तो आपको यहाँ पे याद करना है वो उसमें लॉगिन होता होता है, तो आपको यहाँ पे जो मेल आईडी को चेक कर लेना है। आपके मोबाइल में अगर नहीं है तो आपको यहाँ पे देख लेना है, बाय डिफॉल्ट होता है ये मेल आईडी यहाँ पे बाय डिफॉल्ट लॉगिन होता है, तो आपको चेक कर लेना है एक बार, ठीक है। तो दोस्तों ना ही टू एफ ए जो प्रॉम्प्ट होता है आपको अपने मोबाइल पर नहीं मिलता है, या फिर दोस्तों जो आप यहाँ पे रिक्वेस्ट भेजे थे आपके जो मेल आईडी में आपको कोई भी लिंक या फिर आपका जो मेल आईडी होता है आप यहाँ पे साइन इन नहीं कर पा रहे हैं, तो आपको या फिर किसी भी डिवाइस पर आप साइन इन नहीं किए हैं, तो आपको यहाँ पे क्या करना है चलिए आपको बताता हूँ। गूगल लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे चलिए जो सेकंड नंबर में है तो उसमें क्लिक करना है। पच्चीस मिलियन के आसपास है दोस्तों यहाँ पे फॉलोअर देखने के लिए मिलेगा। इसमें दोस्तों प्लस वाला आइकन पर क्लिक करके दोस्तों यहाँ पे ट्वीट पर क्लिक करना है। Then आपको जो मैं टेक्स्ट यहाँ पे लिखा हूँ दोस्तों आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट कर सकते हैं, जाके सेम टू सेम लिख के दोस्तों एज it is लिख के आपको यहाँ पे पेस्ट यानी कि लिख देना है। Then दोस्तों यहाँ पे आपको ट्वीट कर लेना है। चलिए यहाँ पे मैं ट्वीट कर लेता हूँ, लिख चुका हूँ दोस्तों यहाँ पे पूरी तरह जो मेरा प्रॉब्लम है यहाँ पे मैं लिख चुका हूँ, तो ठीक है। यहाँ पे चलिए ट्वीट कर लेता हूँ। ट्वीट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मेरा यहाँ पे जो गूगल को मेरा जो ट्वीट है यहाँ पे जा चुका है, यहाँ पे सेंड हो चुका है। तो यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, अगर आपके फ्रेंड वगैरह भी यहाँ पे ट्विटर यूज करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे ट्वीट रीट्वीट का एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों, रीट्वीट आपको कर लेना है। रीट्वीट करने के बाद जल्द ही आपको यहाँ पे रिजल्ट मिल जाएगा। ये थ्री से फाइव डेज आपको यहाँ पे वेट करना पड़ेगा। ऑलराइट, तो गाइस अभी बात कर लेते हैं कि जो आपका मोबाइल यहाँ पे खो चुका है या फिर चोरी हो चुका है, तो आपको यहाँ पे आपका जो मेल आईडी का जो पासवर्ड होता है आपको याद है, तो आपको कैसे रिकवर करना है चलिए अभी बात कर लेते हैं। तो गाइस सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च बार पर टाइप करना है दोस्तों गूगल account recovery. Then दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा गूगल account recovery पर, इसमें क्लिक करके साइन इन पर क्लिक कर देता हूँ। साइन इन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा जो भी आप अकाउंट को रिकवर करना चाहते हैं दोस्तों यहाँ पे आपको फिल कर देना है। फिल करने के बाद दोस्तों जैसे कि यहाँ पे मैं dynamic techno वाईटी को डाल के यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। Then दोस्तों जो भी आपका जीमेल आईडी का पासवर्ड है दोस्तों यहाँ पे आपको एज it is डाल देना है जो भी आपका पासवर्ड है।
Then आपको नेक्स्ट करना है दोस्तों। नेक्स्ट करने के बाद आपके मोबाइल में दोस्तों एक प्रॉम्प्ट जाएगा आपके स्क्रीन पर, टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन है तो एक प्रॉम्प्ट जाएगा आपके मोबाइल पर, जैसे कि मेरा वीवो फोन में ये गया हुआ है। तो दोस्तों आपको एक दिमाग लगाना है कि आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा जो आपका मेल आईडी आप यूज करते थे तो किसी और के डिवाइस में कभी कभार आप लॉगिन किए थे या फिर किसी कंप्यूटर में किए थे। जैसे कि मैं यहाँ पे मेरा लैपटॉप पर किया था तो यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा गूगल अकाउंट लिखने के बाद यहाँ पे ओपन कर दिया हूँ, गो टू गूगल अकाउंट पर क्लिक करना है। Then दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ा सा याद करना है दोस्तों, कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे कभी कभार का, काम की वजह से भी आप यहाँ किए होंगे। तो यहाँ पे सिक्योरिटी पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो टू स्टेप वेरिफिकेशन दोस्तों यहाँ पे जो ऑन है आपको यहाँ पे देखने के लिए मिला टू स्टेप वेरिफिकेशन मेरा जीमेल अकाउंट पर ये ऑन है। तो इसको मैं क्लिक करता हूँ। इसमें क्लिक करने के बाद जो भी आपका मेल आईडी का पासवर्ड है यहाँ पे आपको डाल के यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। चलिए यहाँ पे डाल देता हूँ मैं। डाल के यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे टर्न ऑफ का एक ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पे टर्न ऑफ कर देना है। टर्न ऑफ करने के बाद जो आपका टू स्टेप वेरिफिकेशन होता है वो यहाँ पे ऑफ हो जाएगा, देखने के लिए मिलेगा। ऑफ होने के बाद चलिए मोबाइल का स्क्रीन पर अभी चलते हैं। यहाँ पे ये ऑफ हो चुका है पूरी तरह से। तो मोबाइल का स्क्रीन पर आने के बाद फिर से यहाँ पे मैं लॉगिन करने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे लिख दिया हूँ। लिखने के बाद पहले एंटर करने के बाद यहाँ पे देखने के लिए मेरा पहले लिंक पर क्लिक करना है। Then यहाँ पे गो टू गूगल अकाउंट पर क्लिक करना है दोस्तों। Then then आपको जो भी आपका जो टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑफ किया है वो आपको यहाँ पे मेल आईडी को डाल देना है जो भी आप रिकवर करना चाहते हैं। Then next करना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको जो भी पासवर्ड है डाल के आपको यहाँ पे नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा जो मेरा अकाउंट है दोस्तों यहाँ पे पूरी तरह से यहाँ पे खुल चुका है। जो मेरा टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑफ करने के बाद कोई भी ना प्रॉम्प्ट मांगा मुझे, ना ही कोई पासवर्ड मुझे यहाँ पे मांगा या फिर कोई वेरिफिकेशन अदर कोई हो गया, कुछ भी मुझे नहीं मांगा। यहाँ पे पूरी तरह से डायरेक्ट मेरा डायरेक्ट मेरा जीमेल आईडी मेरा मोबाइल पर ये लॉगिन हो गया है। इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत आता है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। गाइस आपने देख लिया कि जो अपना जीमेल आईडी को कैसे रिकवर करना है, पूरी डिटेल पर मैं आपको बता दिया हूँ। दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि आप कई सारे जीमेल आईडी को आप क्रिएट करके आप यहाँ पे जीमेल आईडी को ही भूल जाते हैं, आपको पता तक नहीं होता है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आपको जो जीमेल आईडी को आप क्रिएट किए हैं कैसे आपको यहाँ पे फाइंड करना है, हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तब तक के लिए दोस्तों अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट ऑसम वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। वीडियो पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day, see you soon, good bye.